आप सबको सागते मेरे YouTube चैनल एलर नाइट है आज का मारा टॉपिक है टर्नार थेरी फस्टियर टर्नार थेरी MCQ और मॉडूल वाज हम जो मॉडूल वाज आपको कंटेनुव क्लास करवा है तो मॉडूल का नाम है कटिंग लेत कटिंग टूर्स तो आज का मारा क्लास में हम सरा को कहा नाम है करते हैं मतलब जैसे को इससे कुछा गया की कौन सी जो प्रापर्ती मतलब गुंदर का ट्रिंग टूर्स के पूल्सके टूल पूच्छा था कि कौन सी गुंदर मों कटिंगेज के टूल के टूल को टूटने को रोकता है तो इसका जो सही अंसर है तो जैसे कॉच्छन में क्या पूचा गया थे कि यह नमाने कि प्रेंसे कौन सा एक टूल मट्रेल है जो फेरस टूल मट्रेल है तो इसका सही अंसर है अप्शन नमर ए हाइस्वेड स्टील नेस्ट कोश्चन तो इसक्रीन पर आपको टूल का डाइगराम दिखाया गया तो यह कौन से टाइप का टूल है यह में पैचानना है तो इसके लिए पहला आप्शन है फेसिंग टूल दूसरा पार्टिंग आप टूल तिसरा रफिंग टूल चौत्रा आप्शन है वाइड नोज इसक्वेर कॉछन है पूछा था क्यों जैसे आप पर आप देख सकते कपटिंग टूल को दिखाया गया जए यह मारे जौब है यहrika कटिंग टूल है तो यह कौन से टाइप का कटिंग टूल है जो कॉछन है पूछा था तो इसकेreiben को सही अंसर है आप्शन हमटी वाइड नो जैसक्व कर देख सकते हैं यहां पूरा दिखाई दे रहा है इसलिए का कटिंग टूल का नाम है स्कुर्फ टूल नामस्ट कोस्टन वाट इसलिए नेम आप देख सकते हैं जो कटिंग टूल आपको दिखाया गया है जैसे हम पर हमारा जौब है जो इंटरनल बोरिंग किया जा रहा है यह अंदर वाला जो यह पूर्शन आपको दिखाया दर यह इस ऑपरेशन करने के लिए इस टूल का उपए किया गया तो य यह टूल का नाम हमें पहिचानना है तो इसके लिए पहला अप्शन है बोरिंग टूल दुसरा कॉर्नर बोरिंग टूल तूसरा इंटरनल रिशेशिंग टूल और चौछता अप्शन इंटरनल थ्रेडिंग टूल तो जब भी हम कुई भी डाइग्रम के तरह दिखाया जात तो इंटर्नल रिसेसिंग है और इंटर्नल रिसेसिंग करने के लिए इंटर्नल रिसेसिंग टूल का ही उपायों किया जाता है next question, what is the name of the tool, तो इसके पर आपको cutting tool दिखाया गया है तो इस tool का हमें नाम पैचानना है, जैसे same diagram इसके पहले भी पूछा गया था इसके लिए पहला option है, सिर्फ इस question में जैसे इसके पहले के जो question था same लेकिन उसके option और इसके option changes है, तो हमें पहिचानना है कि इस cutting tool को क्या कहा जाता है इसके लिए पहला option है parting of tool, दूसरा knife edge tool, तिसरा crack turning tool और शहुता option है wide nose square turning tool तो जैसे question में पूछा गया था कि जो इसके पर दिखाया गया है, cutting tool है, इसका नाम क्या है, तो इसका सही answer है, option number a, parting of tool तो जैसे दोनों same diagram थे, लेकिन इसमें जो आपको जो arrow के सहता से दिखाया गया है, इसके पहले के question में arrow यहाँ पर नहीं था, side में दिखाया गया था और arrow अभी इस question में center में दिखाया गया, इसलिए यह cutting tool का नाम change हो गया है, next question which property of the cutting tool is the amount of hardness processed by a material at normal temperature, cutting tool की कोन सी गुंदर्म है, जिसमें सामाइनना temperature पर किसी material की कटरता की मात्रा होती है इसके लिए पहला option है ductility, जिसना toughness, तिसरा red hardness और चौता option है cold hardness तो जो question में पुछा गया था हमें cutting tool की कोन सी गुंदर्म है, जिसमें सामाइनना ताप पर किसी material की कटरता की मात्रा होती है तो इसके अंसर है option number D, cold hardness which among the tool material belong the non-metallic tool material, कोन सी tool material non-metallic से संबंधी तैनल में लेकित message जो question में पुछा है, तो इसके लिए पहला option है high speed steel, दूसरा carbide, तिसरा stay light और चौता option है ceramics तो जैसे question में पुछा था कि कोन सी tool material non-metallic से संबंधी था है, तो इसका सही answer है option number C, option number D, ceramics next question, what is the name of the angle mark X, तो इसकिन पर आपको cutting tool का diagram दिखाए गया है जिसमें X के रूप में जो part आपको दिखाए गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं X के रूप में जो part आपको दिखाए गया है इस angle का नाम क्या है, जो हमें पैचानना है, इसके लिए पहला option है side track angle, दूसरा side clearance angle, तिसरा front clearance angle, और चौता option है end cutting edge तो ध्यानों रखेगी, जब भी हम जो हमारा आज का मोडूल है cutting tool का, यह बहुत important है, आप जब भी idea होने के बाद जो भी competitive exam दिखाए गया है, तो जो question पूछा गया था कि X के रूप में दिखाए गया है, जो आप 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 देख सकते X के रूप में जो दिखाए गया है, इसे angle का नाम है, option number C, front clearance angle, यह हमारा side rake angle है, यह हमारा side rake angle है, यह हमारा top rake angle है, और सामने से जो, जब cutting edge को, cutting edge हमारा job के साथ touch नहीं होना चाहिए, तो उस समय, जो cutting edge के नीचे वाले side को घिसा जाता है, उसे कहा जाता है, front clearance angle, next question, what is the name of the angle mark X, तो यहाँ पर आप देख सक लेकिन angle इसका change हो गया है, तो question में हो ही पूचा गया है कि X के रूप में दिखाएगे angle का नाम क्या है, तो इसके लिए पहला option है side rake angle, दूसरा side clearance angle, तिसरा front clearance angle, और चौबत option है end cutting edge angle, तो जो question ने पूचा था कि diagram में दिखाएगे cutting tool में, X के रूप में जो angle आपको दिखा आए गया है, इस angle का नाम क्या है, तो इसका answer है, option number, यह side rake angle, जैसे इसके पहले के question में हमने आपको बताया था, यह हमारे एक side है, यह हमारे दूसरा side है, यह हमारे सामने वाला front clearance angle है, next question, what is the name of the part mark X, तो इसके लिए पर आपको फिर से diagram दिखाएगे cutting tool का, और इसमें angle है, जो हमें पैचान है, कि X के रूप में दिखाएगे angle का नाम क्या है, तो इसके लिए पहला option है side rake angle, दूसरा side clearance angle, तिसरा front clearance angle, और चौत option है end cutting edge angle, तो जैसे question में क्या पूछा गया थे, कि screen पर दिखाएगे, जो cutting tool है, उसमें जो X के रूप में जो angle आपको दिखाएगे इस angle का नाम क्या है, तो इसके अंसर है, option number B, side clearance angle, next question, what is the name of the angle mark X, तो इसके रूप में जो angle आपको दिखाएगे इस angle को आमें पैचानना है, तो इसके लिए पहला option है side rake angle, दूसरा back rake angle, तिसरा front clearance angle, चौत option है side cutting edge angle, तो जैसे question में पूछा था, कि screen पर दिखाएगे, cutting tool मे X के रूप में जो angle दिखाएगे, इस angle का नाम क्या है, तो इसके अंसर है, option number D, side cutting edge angle, next question, what is the name of the angle mark X, तो इसके रूप में आप देख सकते, side cutting tool का दिखाएगे, turning tool है, तो इसमें जो X के रूप में जो angle आपको दिखाएगे, यह हमें पैचानना है, तो इसके लिए पहला option ह angle, दुसरा side rake angle, तिसरा front clearance angle, और चाहुता option है, side cutting edge angle, तो जो आपर आप देख सकते, cutting tool आपको दिखाएगे गया है, एकदम, जो clearly आपको दिखाएगे दर है, X के रूप में जो angle है, इस angle का नाम है, option number E, top rake angle, जो उपर वाला जो हमारा भाग है, cutting tool का side view है, उसमें जो उप उपर में आपको दिखाएगा, यह top rake angle है, next question, what is the name of the part mark X, तो इसके रूप में जो cutting tool को angle का नाम हमें पैचानना है, तो जो हाँ पर आप देख सकते हैं, जो cutting tool है, cutting tool को हमारा third angle view में दिखाए गया, तो इसमें जो X के रूप में आपको इस angle को दिखाए गया है, इसके लि cutting tool के diagram में X को रूप में दिखाए कि angle का नाम क्या है, तो इसके answer है, side relief angle option number C, next question, what is the angle form between the side cutting edge and line perpendicular to the tool axis, जैसे question में क्या पूछाए की, side cutting edge और एक line के बीच बने angle का नाम है, जो tool के axis के लगबग सिधा होता है, तो इसके लिए पहला option है, side clearance angle, दूसरा front clearance angle, तिसरा option है front cutting edge angle, और चौता option है side cutting edge angle, तो जो हमें question ने पूछा था कि side cutting edge और एक line के बीच बने angle का नाम है, जो tool के axis के लगबग सिधा होता है, उसे कौन से angle कहते है, तो इसके answer है, option number A, side clearance angle, next question, what is the name of the angle mark X, तो इसके नोपर आपको cutting tool का diagram दिखाए गया ह तो इसमें जो X के रूप में आपको दिखाए गया है, तो इस angle का नाम हमें पैचारना है, तूसके लिए पढ़ला option है, । दूसरा point angle, तिसरा side clearance angle, चौत और प्रप्षन है front clearance angle, तो जो question में आपको भीचा गया था, कि cutting tool में angle दिखाए गया है, X का रूप में इस angle का नाम ह तो इसका एंसर है option अमट दी front clearance angle next question what is the name of the part mark X तो इसके पर फिर से आपको होता option है secondary cutting edge तो जो question ने पूछा था कि इसके रूप में इसका नाम हमें पैचान ना था तो इसका एंसर है option number D secondary cutting edge next question what is the name of the angle mark X तो इसके रूप में जो एंगल आपको दिखाए गया है यह हमें पैचान ना है जो हमारा एक बोरिंग टूल है बोरिंग टूल के उपर एक्स के रूप में जो एंगल आपको दिखाए गया है इसके पैचान ना है तो इसके लिए पाहला option है back rack एंगल दूसरा side rack एंगल तिसरा end relief एंगल शवता आप्शन है side clearance एंगल तो जो बोरिंग टूल के उपर जो एंगल आपको दिखाए गया है एक्स के रूप में तो इ इसके लिए पहला option है right hand cut turning tool दूसरा left hand turning tool तूसरा अंग कटिंग टूल शफूता option है farming tool को जो question है पूछा था कि कौन सा turning टूल का cutting edge boring टूल के समान होता है इसके एंटिन नमर B left hand turning tool जो हमारा left hand turning tool होता है उसके साहता से हम boring भी कर सकते हैं इसलिए इससे cut turning tool का cutting है जा और left hand boring tool का cutting is same कहा गया है next question what is the use of an end cutting tool end cutting tool का उपए क्या है जो question में पूछा है तो इसके लिए पहला option है forming operation दूसरा multipoint operation तिसरा plunge cut operation चाहता option है side cutting operation तो जो question में हमें पूछा गया थे कि end cutting tool का उपए क्या है तो इसके answer है option number c plunge cut operation next question which tool material has poor hardness property कौन से tool material का कमज़र hardness का गून होता है कौन से tool के material में तो इसके लिए पहला option high speed steel पहला option high carbon steel दूसरा high speed steel तिसरा carbide और शाहता option है ceramic तो जो question में पूछा थे कि कौन सा tool material का कमज़र hardness का गून होता है तो इसके answer है option number a high carbon steel next question which angle prevent the parting tool from getting jam in the groove मतलब कौन सा angle parting tool को जो job के अंदर फसने से बचाता है यही question में पूछा गया है तो इसके लिए पहला option है rake angle दूसरा clearance angle तिसरा side relief angle और चौथा option है cutting edge angle तो जैसे question में क्या पूछा था कि कौन सा angle parting tool को groove में फसने से रोकता है तो इसका answer है option number c side relief angle side relief angle देने के बज़े से जब हम parting करते हैं तो जब job के अंदर tool जाता है तो उस समय फसता नहीं है next question which angle control the geometry of chip formation कौन सा angle चीप निर्मान की geometry को नियंतरित करता है तो इसके लिए पहला option है cutting edge angle दूसरा option है clearance angle तिसरा relief angle चौथा है rake angle तो जो question में फूछा था कौन सा angle चीप निर्मान की geometry को नियंतरित करता है तो इसका answer है option number d rake angle next question what is the angle between the side of the cutting edge to the top face of the tool width wise जैसे question में क्या पूछा गया है कि चौड़ाई पर cutting edge के side और tool के top crust के बीच कोन सा angle बनता है तो इसके लिए पहला option है side rake angle दूसरा back rake angle तिसरा side clearance angle चौथा option है side cutting edge angle तो जो question में हमें पूछा गया थे कि जो cutting tool होता है cutting tool के चौड़ाई पर cutting edge के side और tool के top के बीच कोन सा angle बनता है तो इसका answer है option number side rake angle next question why is the rake angle provided rake angle क्यों पुरदान किया जाता है cutting tool में यही हमें question में पूछा है तो इसके लिए पहला option है to prevent rubbing action मतलब जो cutting tool rubbing मतलब घीसता है उसे रोकने के लिए दूसरा to strain the cutting tool मतलब cutting tool को मजबूत करने के लिए तिसरा to permit clearance between tool and work मतलब cutting tool और job के विस clearance के अनुमति के लिए चोंता option है to control the chip flow and geometry of chips मतलब chip flow और chips की geometry को नियंतरिक करने के लिए तो जैसे question में पूछा था कि why is the rake angle provided मतलब cutting tool में rake angle क्यों पूरवाइड किया जाते है तो इसका जो सही answer है option number D to control the chip flow and geometry of chips मतलब chip flow और chip की geometry को नियंतरिक करने के लिए next question what is the purpose of side clearance given on turning tool turning tool पर दिये गए side clearance का उद्धेश क्या होता है तो इसके लिए पहला option है to control the chip flow मतलब chip flow को नियंतरिक करने के लिए दूसरा to increase production मतलब उतपादन बढ़ाने के लिए तिसरा to increase the strength of the tool मतलब tool की मजबूती बढ़ाने के लिए और चवता option है to prevent the tool from rubbing with work मतलब job और tool को rubbing से रोकने के लिए मतलब गिसने से रोकने के लिए इसका सही answer आता है तो जैसे question ने पूछा था कि turning tool पर दिये गए side clearance का उद्धेश क्या है तो इसका answer है option number D to prevent the tool from rubbing with work मतलब जो cutting tool होते है cutting tool को job के साथ गिसने से रोकने के लिए next question why is the side relief angle provided side relief angle क्यों पुरदान किया जाता है cutting tool पर इसके लिए पहला option है to prevent the tool from getting jam मतलब cutting tool को jam होने से बचाने के लिए दूसरा to increase the strength of the tool मतलब tool की मजबूती बढ़ाने के लिए तिसरा option है to increase production मतलब to control the chip flow मतलब chip flow को नियंतरित करने के लिए तो जैसे question ने पूछा था कि why is the side relief angle provided मतलब cutting tool पर side relief angle क्यों पुरदान किया जाते है तो इसका answer है option number A to prevent the tool from jam getting jam मतलब cutting tool को jam होने से बचाने के लिए next question what is the purpose of the angle mark x तो इसके रिम पर आपको cutting tool का diagram दिखाय गया है तो इसमें जो x के रूप में जो angle आपको दिखाया गया है 14 degree तो इस angle का उद्देश्य क्या है यह आमें पूछा गया है इसके लिए पहला option है to prevent rubbing of the tool मतलब cutting tool को घेसने से रोकने के लिए दूसरा to control chip and geometry of chip मतलब chip और chip की geometry को नियंतरित करने के लिए तिसरा option है to obtain orthogonal cutting edge मतलब orthogonal cutting edge प्राप्त करने के लिए और शवता option है preventing the tool from getting जा मतलब cutting tool और job के job को job में होने वाले जो job में फस जाते उसे उसे बचने के लिए तो जो question में हमें पूछा था कि इसके लिए पर दिखायेगे cutting tool में जो 14 degree दिखायेगा है angle इस angle का उद्देश्य क्या है तो इसका answer है option number B to control chip and geometry of chip मतलब chip और chip की geometry को नियंतरित करने के लिए नियोश्वश्वश्व what is the purpose of the angle mark X तो इसके लिए पर आपको जो angle दिखायेगा है X के रूप में इससे कहा जाता है front clearance angle तो जो front clearance angle जो cutting tool पर दिया जाता है इसका उद्देश्य क्या होता है जो question में पूछा है जिसके लिए पहला option है to control chip flow मतलब chip flow को नियंतरित करने के लिए दूसरा control tool geometry मतलब tool की geometry को नियंतरित करने के लिए तिसरा option है prevent the rubbing of tool मतलब tool को घिसने से रोकने के लिए तो जो हमें question ने पूछा था कि cutting tool में जो angle दिया गया है front clearance angle x के रूप में इसका purpose क्या है तो इसका answer है option वर्सी prevent the rubbing of the tool मतलब cutting tool को घिसने से रोकने के लिए next question what is the name of the angle mark x तो इसके लिए पर आपको एक boring tool का diagram दिखाया गया है तो boring tool के diagram में जो x के रूप में जो angle है आमें पैचाना है तो इसके लिए पहला option है side rack angle दोसरा end relief angle तिसरा side clearance angle चौछत option है end cutting edge angle तो जैसे question ने पूछा था कि जो इसके रूप में आपको एक boring tool का diagram दिखाया है इसमें जो x के रूप में जो partize angle का नाम क्या है तो इसके एंसर है option number c side clearance angle next question what is the name of the angle mark x तो इसके रूप में आपको जो फिर से boring tool का diagram है दिखाया है और इसमें जो x के रूप में एंगल है यह आमें पैचानना है तो इसके लिए पहला option है side rack angle दूसरा front clearance angle तिसरा side clearance angle चौछता option है end side clearance angle तो जो boring tool के उपर x के रूप में जो एंगल दिखाया गया है तो इसके एंसर है option number d end side clearance angle next question why can carbide not be used as a solid wheat carbide को solid wheat के रूप में क्यों उपयूग नहीं किया जा सकता है तो इसके लिए पहला option है due to its ductility मतलब इसकी ductility के कारण दूसरा इसकी vitality के कारण बिटलनेस के कारण तिसरा इसके hardness के कारण और शवता option इसका cold hardness के कारण तो जो question में हमें पुछा गया था कि जो हमारा carbide tool होता है carbide tool को हम solid wheat के रूप में क्यों उपयूग नहीं कर सकते है तो इसका answer है option number b due to its brittleness मतलब इसकी भंगूरता का जो गून होता है इसके कारण हम इससे solid wheat के रूप में उपयूग नहीं कर सकते है next question what will happen if there is too much side relief in the parting tool याधी parting tool में बहुत अधिक side relief angle दिया जाता है तो क्या होगा यही question में पूछा है तिसके लिए पहला option है weak that tool मतलब tool कमज़र हो जाता है दूसरा get more tool life मतलब tool की life बढ़ जाता है तिसरा strength that tool मतलब tool की tool मजबूत हो जाता है एपर चौता helps easy chips पलो मतलब आसान chip पलो की मदद करने के लिए तो जो question में पूछा गया था कि याधी parting tool में बहुत ज्यादा side relief angle दिया जाता है तो क्या होगा तो इसके answer है option number A weak that tool मतलब cutting tool कमज़र हो जाता है अगर ज्यादा हम side relief angle देते हैं तो